क्यों अलग मुसलमानों के लिए बजट होना चाहिए? ऐसा कौन सा सुरखाब का पर लगा है, ऐसा कौन सी समस्या है जो मुसलमानों के लिए अलग से बजट होना चाहिए?
जी।
और मुसलमानों की दुर्दशा का कारण क्या सरकार है? मुसलमानों की दुर्दशा का कारण जो भी है वो ये है कि आप इतने बच्चे पैदा करते हैं, इतना ज्यादा पॉपुलेशन बढ़ाते हैं, तो उनका खर्चा कौन उठाएगा? जाहिर सी बात है आप एजुकेशन नहीं दे पाएंगे, जाहिर सी बात है आप इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं दे पाएंगे, जाहिर सी बात है उनको फैसिलिटी नहीं दे पाएंगे। फैसिलिटी नहीं दे पाएंगे तो क्या होगा? उनके विकास का मॉडल तो आप स्वयं तय कर।
माने आप ये कह रहे हैं कि पिछली पिछली सरकारों ने तो खूब काम किया, ये जिम्मेदारी उनकी अपनी थी और उन्होंने नहीं उठाई। मैं इस बात को मैं
एग्जैक्टली बात मैं जो कह रहा हूं वो ये कह रहा हूं कि मुझे बता दीजिए कि पार्टीशन के बाद भी ये पराकाष्ठा की आवश्यकता क्या थी साहब?
ठीक है, आपने चार पांच पॉइंट किए हैं, रेस किए हैं। मैं चलता हूं वापस कलीमुल हफीज साहब के पास। कलीमुल हफीज साहब, क्यों अलग से बजट चाहिए? सभी देश के नागरिक हैं, एक तरह के लोग हैं, एक जैसे हैं। आप कह रहे हैं कि बजट बताइए राजस्थान का क्यों ज्यादा है, क्यों कम है?
देखिए, जैसे डी के दुबे साहब जो बात कह रहे हैं, ये बिल्कुल आरएसएस का वो झूठा प्रचार है जिसको वो बोल रहे हैं। लेकिन मैं अब आता हूं, अगर देश में एससी और एसटी तबका पिछड़ा हुआ था, हर तरीके से दबा कुचला था, तो उसके लिए अलग से रिजर्वेशन बना, अलग से उसके लिए बजट बना। और इस, इस सरकार ने इस बार भी 6.4% जीडीपी का उनके लिए बजट एलोकेट किया। लेकिन दूसरी तरफ जो पुराना बजट चला आ रहा था 5000 करोड़ का, उसमें 40% कटौती करके उसे 3000 करोड़ कर दिया गया। वो भी किसके लिए? जो गरीब मुस्लिम बच्चे जो अनपढ़ रह गए थे उनके पढ़ने के लिए जो स्कॉलरशिप थी वो भी काट ली। जो बच्चियां किसी तरीके से टेंथ और ट्वेल्थ करके अपने हायर एजुकेशन के लिए जाती थी और जो मौलाना आजाद एजुकेशन जो लेती थी, उस वो भी स्कॉलरशिप इस सरकार ने काट दी।
जी
और इस सरकार की जो जुल्म की इंतहा देखिए, इसके जंबो मंत्रिमंडल यानी 75 में से एक भी मुस्लिम मंत्री नहीं है।
आपके जो, जो सवाल है वो सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं साहब।
नाम के लिए ही पहले दो इन्होंने रख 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 रखे थे, उसे भी हटा दिया। एक भी इनके अट्ठावन
जी
सवाल ये
मंत्रालयों में से 26 मंत्रालय ऐसे हैं जिसमें एक भी क्लास ए प्लस का मुस्लिम ऑफिसर नहीं है। ऐसा नहीं है कि मुस्लिम ऑफिसर नहीं है, इन इस सरकार ने जानबूझ के उन्हें पॉलिसी से अलग कर दिया। तो ये वो सरकार जिसके जफर इस्लाम, जफर इकबाल साहब बात कर रहे हैं, ये सरकार तो बाकायदा दिखना चाहती है कि हम मुसलमानों पे जुल्म कर रहे हैं। वरना आप मुझे बताइए, जब ये उत्तर प्रदेश में अपराधियों के खिलाफ बुलडोजर चला सकती है
सवाल ये नहीं है साहब, मैं कह रहा
जी
तो ये मोनू मानेसर या जो जुनैद और नासिर को जिंदा जलाने वालों के घर अब तक क्यों नहीं बुलडोजर चलाया सरकार ने?
हूं वो उनको जवाब देने दीजिए। पहले जो मैंने प्रश्न किया उसके जवाब, और प्रश्न ये है कि आप जब कन्वर्ट हो गए, मुसलमान जब कहता है कि हम सबसे ऊपर हैं
आखिर वो हरियाणा में तो BJP सरकार है ना। अब आता हूं मैं, अब आता हूं मैं, आपके बीच में नहीं बोला था,
जी दुबे
और हम
मुझे बोलने दीजिए।
साहब मैं आ रहा हूं, वापस आ रहा हूं।
समर्थ हो गए,
डी के डी
जफर इस्लाम को मैं लेके आऊंगा।
तो
के दुबे जी मुझे बोलने दीजिए, आपके बीच में मैं नहीं बोला था।
जी जी
सुनिए ना, आपकी ये हकीकत है, आपने जो प्रजातंत्र का जनाजा निकाला है, लोकतंत्र में सबसे ज्यादा ख्याल गरीबों का रखा जाता है, दबे कुचलों का रखा जाता है, अल्पसंख्यकों का रखा जाता है, आपने उनको बिल्कुल अलग कर दिया, लाइन में भी नहीं खड़ा होने दे रहे हैं। और आप चाह रहे हैं कि आपकी वाहवाही हो, आपकी पोल खुलेगी और हम खोलेंगे।
जी जफर जफर इस्लाम इस बात का उत्तर दे रहे हैं।
और हमारे हमारे नेता में ये दम है कि वो आपकी आंख में आंख डाल के अपनी बात कह सकते हैं और आपकी कमजोरी और आपकी जो जुल्म है उसको बता सकते हैं।
ठीक है, एक सेकंड, जफर इस्लाम जवाब दे रहे हैं इस पर। जी ठीक ठीक, जवाब भी ले लीजिए। जफर इस्लाम जी बोलिए।
देखिए, मुझे तो लगता है कि जिस समाज से वो वोट के लिए इस तरह की भाषा बोल रहे हैं, उस समाज में भी अपना ये जो दबदबा होता होगा कभी, वो भी ख़त्म हो चुका है। आज इसीलिए जिस तरह से ओवैसी साहब की पार्टी को मुस्लिम इलाके में बिल्कुल हटा दिया गया एक तरह से, इसलिए कि इनकी बात का विश्वास नहीं, ये सिर्फ चाहते हैं कि लोगों को, समाज को तोड़ने की राजनीति करते हैं, मुस्लिम समाज के लोगों को बहकाने, गुमराह करके उनको उत्तेजित करना चाहते हैं और उनका सिर्फ एक मकसद है कि अपनी राजनीतिक रोटियां सेकेंगे। अब लोगों को समझ में आ गया है, इसलिए इनको इनको कोई गले नहीं लगाते हैं। आप आप देख ले, रिजल्ट बताता है कि इनके इनसे सब दूर जाना चाहते हैं। उसकी वजह है कि देश हित में नहीं, सिर्फ अपने पार्टी के हित में समाज को इस्तेमाल करना चाहते हैं, खासकर मुस्लिम समाज को। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं कि भाई आप जरा सा सच्चर कमेटी का भी कर लीजिए, सच्चर कमेटी क्या थी और आज जरा देखिए जो कि जो इस फ्रेमवर्क है, उस फ्रेमवर्क में आज कैसे तब्दीलियां आ रही है और किस तरह से मुस्लिम समाज जो है पहले एकदम दबा कुचला था, आपको उसी रिपोर्ट के हिसाब से सबसे दबा कुचला जो है समाज का वर्ग मुस्लिम था, अब धीरे धीरे उत्थान हो रहा है उसका। इसलिए कि वेलफेयर स्कीम जो है वो सबके लिए बिना भेदभाव के हम दे रहे हैं, चाहे वो किसी का हो। अब जहां तक बार बार आप रिपीट कर रहे हैं कि इस समाज के लिए कि इस, इसमें कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं, मैं तो आपसे इतना कहूंगा, कह दीजिए यही बात कह दीजिए सारे मुस्लिम समाज को कि आप BJP को वोट दीजिए, हर मुस्लिम समाज के लोग BJP को वोट दें।
ये तो वोट नहीं देंगे तो आप बजट कम कर देंगे फोर्टी परसेंट।
आप आप जैसे बाकी लोगों को देते हैं आप, नहीं नहीं तो आपको रिप्रेजेंटेशन नहीं, एक मिनट मेरी बात सुन लीजिए।
जफर इस्लाम साहब, अगर वोट नहीं मिलेगा तो आप फोर्टी परसेंट उनके बच्चों की स्कॉलरशिप खत्म कर देंगे।
अरे सु, सुनिए तो सही, मैं आप रिप्रेजेंटेशन आपको मिल जाए।
सर आपने की है, ये तो मैं कोई ऐसी बात नहीं कह रहा सर, आपने की है।
अरे सुनिए तो मैं, अरे मैं मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए, फिर अपनी बात रख लीजिएगा।
जी।
मैं तू तो मैं, मैं आपसे नहीं करने आया हूँ, मैं इसलिए आपकी बात जब पूरी सुना, बीच में मैं भी रोक सकता था आपको, मैं कोई टोक नहीं रहा आपको, आपका वक्त आएगा आप बोल दीजिएगा। मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि अगर ये सब मुस्लिम समाज समझ जाए, जो हम जिस समाज से आप भी आते हैं, मैं भी आता हूँ और कांग्रेस के प्रवक्ता भी आते हो, कि किसी एक पॉलिटिकल पार्टी का बंधक नहीं, अपने वोट को की ताकत समझे, सभी पॉलिटिकल पार्टी को जो भी उनके लिए काम करता हो उसको काम करने के हिसाब से वोट दे, चाहे वो कोई पॉलिटिकल पार्टी हो। मैं तो ये कहता हूँ BJP हो, कांग्रेस हो, AIMIM हो, सभी पॉलिटिकल पार्टी को बार बार मौका दे के देखे, आपका उत्थान अपने आप ही हो जाएगा। ये सारी बातें जो आप कह रहे हैं ना, लेकिन आपको तो मलाई खाना है ना, इसलिए मलाई खाने के लिए आप एक मुस्लिम समाज के लोगों को गुमराह कर रहे हैं। अरे भाई आप साथ आई, आप आप कहिए कि सभी इस डेमोक्रेसी में सबको अधिकार है, ये क्यों गुमराह कर रहे हैं? हम कहते हैं कि नहीं मुस्लिम समाज को नहीं देना चाहिए, हम कहते हैं सब आइए जुड़िए हमारे साथ, हम सबका सबका उत्थान करने के लिए तैयार हैं। और ऐसी कोई चीज नहीं है जिसमें आप जो कह रहे हैं गुमराह करने। हमने तो अभी हज का हज में देखे जीएसटी कम कर दिया, आपने देखा कि नहीं? आप तो तेलंगाना में आप आप देखिए आपके owaisi साहब के भाई क्या क्या किस तरह की बातें करते हैं और किस तरह का उनका, इस बार वो खुद हार जाएंगे हैदराबाद में, आपको ये बता देता हूं।
जी। हम्म।
हैदराबाद की हालात ऐसी है कि मुस्लिम समाज भी उनसे अब नफरत करने लगा है, उनकी उनकी जो जो तौर तरीके से मुस्लिम समाज भी उनसे नफरत करने लगा है, इसलिए कि मुस्लिम समाज को सिर्फ इस्तेमाल करना चाहते हैं। इतने सेल्फिश और इस्तेमाल करने वाले नेताओं को समाज समझती है।
ठीक।
आप ऐसा मत समझिए मुस्लिम समाज बेवकूफ है, वो समझ रही है कि आप किस पर्पज से आप इस तरह की जबान बोल रहे हैं और आपका असली चेहरा क्या है वो भी सब समझती है।
कलीमुल हफीज जी। जी जी जफर। ठीक, फिर मैं कांग्रेस के पास जाऊंगा। कलीमुल हफीज इस बात का जवाब दीजिए। ठीक है, ठीक।
देखिए, हम मेरा सिर्फ BJP से ये कहना है कि अगर मुस्लिम समाज आपको वोट नहीं देता तो आप उनके घर बिना प्रक्रिया का पालन करे उनके घर बुलडोज कर देंगे, उनके जो गरीब बच्चों के नाम की जो स्कॉलरशिप्स थी उसको खत्म कर देंगे।
ऐसा मैंने कभी नहीं कहा, हमने कहा
अब सुन लीजिए आप, जफर इस्लाम साहब, मैं आपके बीच में नहीं बोला, अब आप सुन लीजिए ना, ये आपकी हकीकत है। तो क्या आप अपने लोकतंत्र का जो परंपरा थी कि हर समाज का रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, मंत्रालय में आज एक भी मुस्लिम मंत्री नहीं रखेंगे?
बोलिए ना, मैं सुन रहा हूँ, सुन बोलिए।
आखिर दो नाम के ही थे, नकवी साहब थे और वो सैयद साहब थे, उनको भी आपने हटा दिया। आखिर ऐसी क्या नफरत है? सवाल यह है कि आप जब इस सरकार जो चुनी है, भारत की जनता ने आपको चुना है, सबके प्रधानमंत्री हैं, सबकी सरकार है, वो खाली भारतीय जनता पार्टी की नहीं है। अगर आप Muslims के साथ ये धोखेबाजी करोगे तो ये गलत हो जाएगी। दूसरी बात, आपने कहा कि सच्चर कमेटी से आप कंपेयर कर लीजिए, जो सच्चर कमेटी के दौर में हाल था उससे और बदतर हुआ, उसके ऊपर जुड़ गई मॉब लिंचिंग, घर पे बुलडोजर चलना और जिंदा जला देना गौ तस्करी के नाम पर, ये चीज आपने जोड़।
हम्म। ठीक है, ठीक है, मैं आ रहा हूं जफर इस्लाम साहब और।
Zee News.